लोग अक्सर बात करते हैं कनाडा की फाइनेंशियल कंडीशन के बारे में और बोलते हैं कि यहाँ पे जॉब्स नहीं है, यहाँ पे अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है। इनफैक्ट मैंने तो मतलब कि बड़े बड़े ब्लॉगर्स को सुना है कि you know Canada के मतलब कि Canada is not a good country to make money. तो आज की वीडियो में थोड़ी सी हम इस मिथ को बस्ट करेंगे, राइट, और सक्सेस uh, स्टोरी के बारे में बात करेंगे because examples, right, you know अगर आपके पास एग्जाम्पल्स होंगी तभी आप अंडरस्टैंड कर सकते हैं कि क्या पोटेंशियल है इस कंट्री का। uh, एक मैं आपको एक स्टैट बताता हूँ जो बड़ा एक सिग्निफिकेंट स्टैट है, थोड़ा सा समझना है इस स्टैट को। Fifty percent fifty percent of the billionaires, right, and millionaires in Canada, fifty percent वो है ना इमिग्रेंट मिलियनर्स और बिलियनर्स हैं, वो यहाँ के नेटिव नहीं है, राइट। सो क्या मतलब है इसका? इसका मतलब है कि भाई ये कंट्री जो है ये आपको एक इक्वल अपॉर्चुनिटी दे रहा है, राइट। बहुत सारे कंट्रीज़ में आपको नहीं मिलती इक्वल अपॉर्चुनिटी, आपके पास कंस्ट्रक्शंस होती हैं, आपके पास रिस्ट्रिक्शंस होती हैं, वीज़ा अपना सिटीजनशिप नहीं देते, आपको इक्वल राइट्स नहीं देते, राइट। कनाडा बाकी तो चीज़ें देता है पर बिजनेस के अंदर भी आपको इक्वल प्लेइंग ग्राउंड देता है। इसी वजह से Chinese, Indian, Pakistanis, Arabs, right, you know millionaires और बिलियनर्स जो है ना वो कनाडा की सिटीजनशिप लेते हैं, यहाँ पे यहाँ पे अपने बच्चों को लाइक you know families को लेकर आते हैं, बच्चों को लेकर आते हैं, और ये कॉमन प्रैक्टिस है बेसिकली, राइट। सो कनाडा की ये स्टैट आप याद रखें, फिफ्टी परसेंट, ओके। अब हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, राइट। um, ये स्टोरी है, एक सक्सेस स्टोरी है जो एडमिंटन में हो सकता है कुछ लोगों को पता हो, बट अगर आप एडमिंटन में नहीं रहते तो आपको हो सकता है ना भी पता हो ये, right. One of the biggest developers, जो लैंड डेवलपर्स एडमिंटन के, राइट, कंपनी का नाम है Cameron Cameron Developments, right, Cameron Corporation, Cameron Developments, right. उन्होंने काम स्टार्ट किया था 1979 के अंदर। 1979 के उन्होंने लैंड डेवलपमेंट शुरू की, कमर्शियल लैंड डेवलपमेंट शुरू की। फिर उन्होंने जो है ना रेजिडेंशियल घर बनाना शुरू किए 2000 के अराउंड, और फिर अभी इन्होंने दस साल पहले जो है ना इन्वेस्टमेंट्स भी करना शुरू की। सो ये जो कैमरन कॉरपोरेशन है, राइट, ये आ, इनमें जो इनमें जो एक पार्टनर है, राइट, ओके, वो पाकिस्तानी ओरिजिन है, राइट, इंजीनियर। सो ये क्या आप चीज़ आपको बताती है, राइट, कि सबसे बड़े one of the biggest land developers in Edmonton वो पाकिस्तानी ओरिजिन के हैं, राइट। और ऐसी काउंटलेस एग्जांपल्स हैं। एडमिंटन की एक और सबसे बड़े डेवलपर्स जो हैं, राइट, रोहित कम्युनिटीज़, राइट, बहुत बड़े डेवलपर्स हैं, इनफैक्ट रेजिडेंशियल कंस्ट्रक्शन के अंदर प्रॉब्ली नंबर वन होंगे, और वो they are Indian origin, right. So ये एग्जाम्पल्स हैं हमारे सामने सक्सेसफुल लोगों की जो बिजनेस के अंदर हैं, जो कनाडा आए, और when I say success they are billionaires and multi millionaires, right. और ये क्लासिक एग्जाम्पल है कि आप भी आके कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पे प्लेइंग ग्राउंड जो है ना वो फेयर है, राइट। रूल ऑफ लॉ है तो प्लेइंग ग्राउंड फेयर है। कोई बदमाश आके आपको जो है ना उठा नहीं सकता ज़मीन से, आ, कोई आप पे जो है ना अननेसेसरी जो है ना केसेस नहीं कर सकता, राइट। क्योंकि क्यों? क्योंकि यहाँ पे रूल ऑफ लॉ है। यहाँ पे जो प्ले बुक है, जो बिजनेस की मैं हमेशा बोलता हूँ, जो प्ले बुक है ना वो बहुत डिफाइंड है, राइट। हम जिस कंट्रीज से आते हैं वहाँ पे समटाइम्स प्ले बुक डिफाइन नहीं होती, राइट। जिसकी पावर है, आ, जिसके पास पैसा है या जिसके पास पावर है, इन्फ्लुएंस है, आ, वो कुछ भी कर सकता है। सो, ये एग्जाम्पल्स हैं सक्सेस स्टोरीज़ की, मैं एग्जाम्पल जो ले रहा था। तो आप कनाडा के अंदर किस तरह वेल्थ बिल्ड कर सकते हैं, right? Generally I always talk about कि जनरेशनल वेल्थ बिल्ड करें, इतनी वेल्थ बिल्ड करें कि भाई आप एक तो जो हम बोलते हैं ना, ये बड़ा एक कॉमन मेथड है जिसे बोलते हैं FIRE, right, you know, financial independence retire early जिसे बोलते हैं। भाई हमारे दिमाग में हमें लगता है कि हम साठ पैंसठ साठ तक जो है ना काम करें। भाई क्यों आप नेक्स्ट दस साल में इतने पैसे बना लें, नेक्स्ट पाँच साल में इतने पैसे बना लें कि अगर आपको काम ना भी करने की ज़रूरत हो तो it's a choice, it's not a necessity, right. So एक लोगों का माइंडसेट भी नहीं होता वेल्थ बिल्डिंग का कनाडा के अंदर। यहाँ पे आके कंप्लेसेंट हो जाते हैं, भाई मेरी मॉर्गेज निकल ली है, मेरा जो है ना रेंट पे हो रहा है, मेरी ग्रोसरी पे हो रही है, सही है भाई मैंने दो गाड़ियाँ ले ली, मैं खुश हूँ भाई। अगर आप कंप्लेसेंट हो जाते हैं किसी चीज़ के साथ तो ज़ाहिर सी बात है भाई आप जो है उस लेवल पे पैसा नहीं बना सकते। ये तो एक मतलब कि जो है ना एक है ना रियलिटी है, राइट। जितना आप कंप्लेसेंट हो जाएंगे तो एक तो ये चीज़ कि आपने कंप्लेसेंट नहीं होना। सेकंड चीज़ आपने ये करनी है कि आप जो फायर मेथड मैंने आपको बोला, financial independence, independent retire early formula करें, राइट, एक्सेलरेट करें अपनी वेल्थ बिल्डिंग को, राइट। एक चीज़ मैं इंपॉर्टेंट बताऊँ before we go to solutions, wealth building के साथ चैरिटी भी करें, वेल्थ बिल्डिंग के साथ make sure you give back, right. The more you give back the more it comes back to you. So FIRE के अलावा आप क्या कर सकते हैं, दो तीन और आप चीज़ें कर सकते हैं। एक तो मैं बोलता हूँ फिफ्टी थर्टी ट्वेंटी रूल जो होता है, फिफ्टी परसेंट आप जो है ना अपने पैसे नेसेसिटीज़ की तरफ खर्च करें, मॉर्गेज, आपकी खाना पीना, सही ना, day to day necessities, survival के ऊपर। Thirty percent of your income जो है ना, आप है ना इंटरटेनमेंट की तरफ खर्च करें, ट्रैवल की तरफ, बाहर खाना हो गया, ये सारी चीज़ें हो गई, ओके। और ट्वेंटी परसेंट जो आपकी इनकम है ना, twenty percent of it, at least twenty percent of it आपकी होनी चाहिए towards the savings, okay, investments, right. अगर आप प्रॉपरली स्ट्रक्चरली इन्वेस्ट करते हैं, हर दो साल के अंदर आप एक कनाडा के अंदर एक प्रॉपर्टी बना सकते हैं। And within ten years you have five properties individually आप ये कर सकते हैं, right. So fifty, thirty and twenty rule अपना है, ओके। और एक और चीज़ मैं आपको बताता हूँ, अगर आपके पास डेट है, right, like you know that means कि लाइक यू नो आपके पास लोन्स हैं या आपने पैसे उधार लिए हुए हैं, तो हमेशा एवलांच मेथड यूज़ करें। हमेशा अपना हाईएस्ट इंटरेस्ट डेट को पहले पे ऑफ करें और फिर जो है ना फोकस करें जो है ना बाकी लो इंटरेस्ट रेट्स है, राइट, जिसके ऊपर मैं हमेशा बोलता हूँ कि भाई बोरोइंग को आप लेवरेज करें। कनाडा की सबसे अच्छी बात यह कि आप बोरो कर सकते हैं पैसा, आप फास्ट ग्रो कर सकते हैं, राइट। घर घर आपको खरीदने के लिए ट्वेंटी परसेंट डाउन चाहिए, right. So these are amazing things about Canada, you can grow fast. So आप डेट को लेवरेज कर सकते हैं, पर आपको डेट को प्रॉपरली मैनेज करने आना चाहिए, right. That's an important thing. अगर आप अपनी लाइबिलिटीज़ को मैनेज नहीं करेंगे तो फिर आप अपने सर के बल गिरेंगे, right. So these are some of the lessons कि भाई कनाडा में आप सक्सेसफुल हो सकते हैं। ये है सक्सेस स्टोरीज। पचास परसेंट इमिग्रेंट जो है ना वो मिलियनर और बिलियनर बन रहा है यहाँ पे। तो जो भी आपको कंप्लेन करता हुआ दिखता है ना, उसे काम नहीं करना। मैं हमेशा बोलता हूँ, you will see them, they will complain and bitch, but they will not talk about solutions. हर जगह आपको वो भी लोग मिलेंगे जो स्ट्रगल करेंगे और हर जगह आपको वो भी लोग मिलेंगे who are financially independent. Choice is yours. Choice is आपने काम काम करना है, मेहनत करनी है, एंड थोड़ी सी स्ट्रेटेजिक सोच के साथ एंड अप्रोच के साथ पाँच से दस साल में आप कनाडा के अंदर आराम से सेट हो सकते हैं विद इनफ वेल्थ कि your family is taken care of. अगर आपको कनाडा के अंदर इन्वेस्टमेंट्स और बिजनेस इमिग्रेशन या किसी चीज़ के लिए भी हेल्प चाहिए तो हमें कांटेक्ट कर सकते हैं लॉटिक, L A W T I Q, Lawtiq dot com के ऊपर, and will be happy to help you. Thank you.